नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका News World India में। मैं हूं आपके साथ प्रद्युम्न शर्मा।
और मैं हूं आपके साथ कावेंद्र चौहान। अयोध्या में भव्य राम मंदिर निर्माण की तैयारियां शुरू हो चुकी हैं और इसमें लगातार अब चंदा इकट्ठा करने की बात की जा रही है। इसके लिए मैं आपको बता दूं कि श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट के नाम से एक ट्रस्ट बना दिया गया है जिसके जरिए चंदा इकट्ठा किया जाएगा। जब बीते साल जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जब वहां पर भूमि पूजन किया था उसके बाद इस ट्रस्ट को बना दिया गया था, लेकिन अब लगातार पूरे देश भर में, हर राज्य में, हर जगह, हर गली मोहल्ले में बाइक से रैलियां की जा रही हैं, लोगों से आह्वान किया जा रहा है, लोगों को प्रेरित किया जा रहा है कि वो चंदा दें और आगे आए।
बिल्कुल। हम्म।
प्रद्युम्न।
बिल्कुल, जिस तरीके से आप बता रहे हैं कि जहां पर एक ट्रस्ट का गठन हो गया है, उस ट्रस्ट में पैसा दिया जाएगा। काफी बड़े दिग्गज नेता हैं जो अपना सहयोग दे रहे हैं। चाहे दिग्विजय सिंह की बात करते हैं, उन्होंने एक लाख से ऊपर का चंदा दिया है। मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत ने चंदा दिया है। ऐसे काफी सारे नेता हैं जो चंदा दे रहे हैं और ये अपील भी कर रहे हैं लोगों से कि बढ़ चढ़कर इसमें अपना हिस्सा दें, सहयोग दें, क्योंकि ये एक आस्था का विषय है। आस्था का विषय हो जाता है।
बिल्कुल बिल्कुल
भगवान श्री राम का इतना भव्य मंदिर बन रहा है अयोध्या में, तो प्रधानमंत्री मोदी से लेकर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ भी इस बात का जिक्र कर रहे हैं कि इतना भव्य और इतना अच्छा मंदिर बन रहा है, तो इसमें बढ़ चढ़कर हर एक शख्स को अपना सहयोग देना चाहिए। और ट्रस्ट का गठन भी कर दिया है, तो उस ट्रस्ट के माध्यम से भगवान श्री राम के मंदिर के लिए आप, आप सहयोग दे सकते हैं। ऐसी अपील हर तरफ की जा रही है।
जी बिल्कुल, और राष्ट्रपति ने भी पांच लाख एक सौ रुपए का चेक दिया है चंदे के रूप में। इसके साथ ही मैं आपको बता दूं, ये जो चंदा लेने की ये जो चीज है राम मंदिर निर्माण के लिए, ये अभी से नहीं, अपने दर्शकों के लिए बता दूं, अस्सी के दशक से ही ये चीज शुरू हो चुकी थी।
जी। हम्म।
तब एक न्यास का निर्माण किया गया था, एक न्यास बनाई गई थी जिसके जरिए चंदा इकट्ठा किया जाता था, पैसे इकट्ठे किए गए थे। हालांकि एट्टी नाइन में, नाइनटीन एटी नाइन में इस चीज को रोक दिया गया, लेकिन वहां तक जो चंदा इकट्ठा हुआ था लगभग तीस करोड़ के आसपास का, उस चंदे का पिछले दिनों मंदिर निर्माण में उस चीज चंदे को लगाया गया है, जिसमें अब सिर्फ दो करोड़ रुपए बचे हैं उस न्यास में।
हम्म। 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 हम्म।
लेकिन उस न्यास के होते हुए भी एक दूसरी ट्रस्ट बनाई गई और प्रद्युम्न, ये जो ट्रस्ट बनाई गई है इसके लिए जिस तरीके से पूरे देश भर में जो माहौल है, गलियों में बाइक्स दिख रही हैं, गलियों में गाड़ियां दिख रही हैं, गलियों में नेता लोग भी लगे हुए हैं, तमाम लोग हैं, घर घर जाकर लोगों को प्रेरित कर रहे हैं, उनको समझा रहे हैं, उनको बता रहे हैं, आह्वान कर रहे हैं कि आप चंदा दीजिए, इससे आगे आइए।
जी। हम्म। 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 जी। हम्म।
इससे मुझे ऐसा लगता है, धर्म की दृष्टि से अगर मैं देखता हूं इससे, तो हिंदुओं में एक जुड़ाव महसूस होता है।
हम्म।
हिंदू जो होता है वो एक करीब आता है, मैं हुए आप हुए, हम अपनी संस्कृति की ओर बढ़ते हैं, आस्था की ओर बढ़ते हैं, इससे आस्था मजबूत होती है, इससे हमारा धर्म मजबूत होता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये धर्म की दृष्टि से मुझे लगता है बहुत ही पॉजिटिव कदम है।
हम्म। भगवान श्री राम आस्था का विषय तो बिल्कुल है ही। ऐसे में बाइक रैली भी की जा रही है। आपने देखा होगा हर एक घर में, हर एक मोहल्ले में झंडे लगे हुए हैं भगवान श्री राम के। और जब मंदिर की नींव रखी गई थी तो एक अलग ही हर्षोल्लास देखने को मिला था। सबसे ज्यादा लोग अयोध्या पहुंचते थे, लेकिन अब अयोध्या पहुंचने का जो मुख्य कारण रहेगा वो दर्शन करना रहेगा, क्योंकि अब नींव रख चुकी है। ऐसे में जो निर्माण है वो शुरू हो चुका है, करोड़ों रुपए इसमें लगेंगे। तो इसमें लगातार ये अपील की जा रही है कि आप जितना भी सहयोग दे सकें उतना दें, क्योंकि गुजरात के एक हीरो कारोबारी हैं जिन्होंने ग्यारह करोड़ जी हाँ, 11 करोड़ रुपए का चंदा दिया है। ऐसे बहुत से लोग हैं जो गुप्त दान भी करते हैं, जिनका नाम सामने नहीं आता है, वो गुप्त दान करते हैं और मंदिर बनाने में अपना सहयोग दे रहे हैं। तो ऐसे में यहाँ पर राजनीति तो शायद नहीं हो पा रही है, लेकिन जो विपक्षी पार्टी है वो भी इसमें चंदा दे रही हैं, क्योंकि ये एक आस्था का विषय हो जाता है। आस्था के विषय के तौर पर यहाँ पर कांग्रेस की बात करते हैं तो वो भी यहाँ पर चंदा दे रही है। कांग्रेस के ऐसे नेता हैं जो चंदा दे रहे हैं, BJP के तो दे ही रहे हैं। और लगातार ये लोगों से अपील की जा रही है कावेंद्र की, जिस तरीके से मंदिर इतना भव्य बन रहा है, सुंदर बनाया जा रहा है, तो उसमें बढ़ चढ़कर अपना हिस्सा दें, सहयोग करें।
जी बिल्कुल, रामलला हम आएंगे मंदिर वहीं बनाएंगे, ये नारा दिया था। इसको BJP से ही जोड़कर देखा जाता है क्योंकि Vishwa Hindu Parishad ये बात कहती थी। इसके साथ ही एक चीज बहुत अच्छी लगती है जो बहुत खुशी देती है, वो ये है कि जैसे वैक्सीन को लेकर जो एक नेगेटिविटी फैलाई गई कि नहीं ये तो BJP की वैक्सीन है, इसको हम नहीं लगवाएंगे, तो बड़ा दुख महसूस होता था।
हम्म। हम्म। जी। हम्म। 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 हम्म।
लेकिन राम मंदिर निर्माण में विपक्ष कोई भी राजनीति नहीं हो रही है, किसी भी तरीके से घेरने की कोशिश नहीं होगी।
हम्म।
दिग्विजय सिंह का जैसे आपने जिक्र किया, उन्होंने भी चंदा दिया है, तो ये बहुत बेहतर चीज है।
जी।
ऐसे देश जो है बहुत प्रबल बनता है, आस्थाएं प्रबल बनती है, धर्म प्रबल बनता है।
हम्म।
इसके साथ ही एक बहुत ही अच्छी बात मैं अपने दर्शकों के लिए बता दूं कि आज जो चंदा मांगा जा रहा है वो किसी भी, आप किसी भी अमाउंट पे दे सकते हैं, आप कितना भी आपकी अपनी अपनी आस्था के हिसाब से आप दे सकते हैं।
जी।
लेकिन 80 के दशक में जब चंदा मांगा जाता था तो कहा जाता था आप सवा रुपए दे दीजिए, सवा रुपए से 2 रुपए दे दीजिए, 10 रुपए दे दीजिए, 9 रुपए दे दीजिए।
हम्म।
तब एक नारा बड़ा प्रचलित था, मैं लिख के लाया हूं, सवा रुपया दे दो भैया रामशिला के नाम का, राम के घर में लग जाएगा पत्थर तेरे नाम का।
जी।
तो इस तरीके से वहां पर नारे दिए जाते थे और इस तरीके से बताया जाता था, लोगों का आह्वान किया जाता था, प्रेरित किया जाता था कि आप चंदा देने के लिए आगे आइए। ये 80 के दशक की बात बता रहा हूं प्रद्युम्न, तब से लेकर आज तक इसी तरीके की चीजें चलती रही, पैसे इकट्ठा होता रहे।
हम्म। हम्म। हम्म।
इससे पहले बता दूं कि अभी जो ट्रस्ट है वो है राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट।
हम्म। हम्म।
इससे पहले जो था वो था श्री राम जन्मभूमि न्यास। तो जो न्या, जो पैसा अभी तक इकट्ठा होता आ रहा था वो न्यास में हो रहा था।
हम्म। हम्म।
लेकिन बीते साल जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भूमि पूजन किया, उसके बाद उन्होंने ये नया ट्रस्ट डेवलप किया। उन्होंने बताया कि सरकार इसमें एक भी पैसा नहीं लगाएगी, राम मंदिर निर्माण में सरकार की तरफ से कोई पैसा नहीं दिया जाएगा।
हम्म।
ये जो ट्रस्ट बनाई गई है, इस ट्रस्ट में जितना पैसा आएगा उस पैसे को मंदिर निर्माण में लगाया जाएगा। ये बहुत अच्छी बात है क्योंकि देश का ही पैसा लगेगा और देश के ही पैसों से इस मंदिर का निर्माण होगा।
हम्म। हम्म।
अभी तक करोड़ों लोग इस पर चंदा दे भी चुके हैं।
बिल्कुल।
और जैसा आपने गुप्तदान की बात की, ये बिल्कुल सही है कि इतना ज्यादा गुप्तदान हो जाता है कि ये अपने आप में अचंभित करता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
गुप्तदान बहुत लोग करते हैं, ये संख्या ज्यादा है, जो लोग अपना नाम बताते हैं उससे भी ज्यादा संख्या हो जाती है गुप्तदान करने वालों की।
हम्म।
लेकिन लोग जिस तरीके से बढ़ चढ़ कर आगे आ रहे हैं। और प्रद्युम्न, एक बात और ऐड करना चाहूंगा, हम लोग जब खबरों में देखते हैं तो एक चीज है कि जो भारतीय मूल के लोग हैं, जो बाहर रह रहे हैं, वो भी बढ़ चढ़कर चंदा दे रहे हैं।
जी।
प्रद्युम्न।
बिल्कुल, जिस तरीके से आप बता रहे हैं, ऐसे में आस्था की कोई कीमत नहीं होती है। जब आप मंदिर में जाते हैं तो प्रसाद चढ़ाते हैं तो भगवान कभी ये नहीं पूछते कि आपने 5 रुपए का प्रसाद चढ़ाया या 5000 का चढ़ाया है, वो भाव देखते हैं। भगवान तो भाव के भूखे होते हैं।
बिल्कुल।
ऐसे ही भगवान श्री राम का जो मंदिर बन रहा है वो मंदिर भाव का भूखा है उसमें आप कितना भी चंदा दीजिए, गुप्त दान कीजिए, लेकिन अपना सहयोग जरूर दीजिए। विपक्षी पार्टी भी सहयोग कर रही है, हर एक शख्स वहां पर सपोर्ट कर रहा है, क्योंकि जिस तरीके से मंदिर बनाया जा रहा है ऐसे में आस्था का विषय तो यहाँ पर है ही। और जिस तरीके से मेरे सहयोगी आप तक जानकारी पहुंचा रहे हैं, जो लोग हिंदुस्तान में नहीं रहते लेकिन हिंदुस्तानी हैं और बाहर किसी देश में रहते हैं, वो लोग भी यहाँ पर ट्रस्ट के माध्यम से चंदा दे रहे हैं। क्योंकि दिग्विजय सिंह की बात करते हैं तो उन्होंने एक लाख ग्यारह हजार ग्यारह रुपए का चंदा दिया है और उन्होंने इस बात का जिक्र किया है कि मैं ये नहीं जानता हूं कि ये कीमत मेरे को, ये जो मैं अपना दान दे रहा हूं ये मुझे कहां पर देना है, लेकिन जो ट्रस्ट, जैसे मेरे सहयोगी ने आप तक जानकारी पहुंचाई कि एक ट्रस्ट का गठन किया गया है, मैं उस ट्रस्ट को ये चेक दे रहा हूं और मैं उम्मीद करता हूं कि वो सही तरीके से इस चेक को डिपॉजिट करा दें और मेरा दान स्वीकार करें।
बिल्कुल बिल्कुल
तो बिल्कुल हर जगह से यहां पर चंदा आ रहा है और बड़े ही प्रेम भाव से चंदा दिया जा रहा है और उम्मीद करते हैं जल्द से जल्द जब ये मंदिर बनकर निर्माण इसका पूरा हो जाएगा तो दर्शन भी बड़े ही लोग वहां पर प्राप्त भी कर सकेंगे।
बिल्कुल प्रद्युम्न, हिंदू धर्म जो है वो आज से तो है नहीं, पाँच हजार चार पाँच हजार साल पुराना है, तब से आज तक संस्कृति चली आ रही है, धर्म चला आ रहा है। और जो Ram Mandir जो है, जो राम है वो भगवान जो है वो हिंदुओं की आत्मा में है, वो इस देश की आत्मा है।
हम्म।
हिंदुओं भी वर्ड में यूज नहीं करना चाहूंगा, माफ कीजिएगा, इस देश की आत्मा में राम है। तो जिस देश की आत्मा में राम हो तो उनका जब घर बनने वाला हो तो फिर आप समझ लीजिए कि कितना भव्य होगा, ये कितना भव्यतम दृश्य होगा जब वो मंदिर निर्माण होकर पूरी तरीके से जब तैयार हो जाएगा तो ये भारतीयों के लिए कितने गर्व की बात होगी।
हम्म। हम्म। हम्म।
और इसमें जिस तरीके से सरकार ने भी कदम उठाए हैं वो भी प्रशंसा के योग्य है।
जी।
सरकार जिस तरीके से कदम उठा रही है, जिस तरीके से एक मदद कर रही है, बाहर से सपोर्ट सिस्टम बन रही है, इसमें पूरी तरीके से घुल मिल नहीं रही है, बाहर से सपोर्ट सिस्टम की तरह जिस तरीके से काम कर रही है वो अपने आप में एक अच्छी चीज है, अपने आप में थोड़ा दिलचस्प है कि जिस तरीके से प्रधानमंत्री मोदी खुद पहुंचते हैं भूमि पूजन करने, जिस तरीके से योगी आदित्यनाथ भी जाते हैं जो uttar pradesh के मुख्यमंत्री हैं वो भी जिस तरीके से बार बार जाते हैं, तो इससे हौसला भी बढ़ता है और इससे जो चर्चा है वो भी बढ़ जाती है और इससे निर्माण जो है, निर्माण कार्य जो हो रहा है उसमें भी तेजी मिलती है।
हम्म। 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 हम्म, बिल्कुल गति तो उसमें मिली जाती है। ऐसे में आपने बताया कि मुख्यमंत्री भी जाते हैं, प्रधानमंत्री भी जाते हैं, तो विपक्ष के नेता भी वहां पर पहुंचेंगे, आप देखिएगा आने वाले समय में, क्योंकि यहाँ पर राजनीति का तो कोई मतलब बन ही नहीं जाता है।
बिल्कुल बिल्कुल
पूजा पाठ तो हर एक शख्स करता है और जब मंदिर का निर्माण हो रहा है तो उसमें सहयोग भी दिया जा रहा है, दर्शन भी किए जाएंगे।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
लेकिन जिस तरीके से निर्माण किया जा रहा है वो काफी भव्य हो रहा है, क्योंकि उसमें जो पत्थर लग रहा है वो काफी अच्छा इस्तेमाल किया जा रहा है, काफी सुंदरता के साथ उसको मंदिर को बनाया भी जा रहा है।
जैसा आपने विपक्षी का यूज किया कि विपक्षी पार्टियां भी जाएंगी, इसमें सहयोग करेंगी, इसमें Akshay kumar का वीडियो आपने देखा होगा।
हम्म, बिल्कुल। हम्म। जी, जी।
Akshay kumar अभिनेता इतने बड़े सुपरस्टार हैं, लेकिन उन्होंने एक वीडियो बनाया, प्रद्युम्न आपने देखा, आप मुझे उस वीडियो के बारे में बता रहे थे, वो वीडियो बनाया, उसमें उन्होंने जो एक बात कही वो बड़ी टची है, वो दिल को सीधे लगती है।
जी, जी। हम्म।
उन्होंने जब बताया कि जब पुल बना रहे थे राम भगवान, तो गिलहरी जो थी वो पानी में डुबकी लगाती थी, फिर बाहर आती थी और फिर पत्थर के ऊपर अपने आप को करवट लेती थी, फिर वो जाती थी, फिर पानी में जाती थी, फिर अपने ऊपर बाहर आती थी, फिर करवट लेती थी।
हम्म, जी। हम्म। हम्म।
तो राम भगवान ने गिलहरी से पूछा, उन्होंने कहा ये आप क्या कर रही है? तो गिलहरी ने बताया कि वो अपना सहयोग कर रही है। दरअसल वो जाती हैं तो गिलहरी जब पानी में लिपटती है तो वहां से सैंड जो है, बालू जो है, वो उसके शरीर में लिपट जाती है।
हम्म। हम्म। हम्म।
फिर वो आकर पत्थर के ऊपर बालू में जब लिपटती है तो उसे बालू जो हटती है वो जो गड्ढे जो बीच में गैपिंग है उसको भरने का काम करती है।
जी।
तो Akshay kumar का कहना यह था कि हम सबको भी अपनी अपनी क्षमता के हिसाब से, आप कोई गिलहरी बनिए, जैसे मैं अपना पार्ट है वो पूरा कर रहा हूं।
हम्म।
Akshay kumar ने बताया कि मैंने अपने हिस्से का जो था वो दे दिया, आपके हिस्से का कुछ भी हो सकता है, आप गिलहरी बनकर चंदा दीजिए, आप महीने का दस हजार कमाते हैं, आप उस हिसाब से चंदा दीजिए, कोई करोड़ों कमा रहा है वो उस हिसाब से चंदा देगा, लेकिन चंदा सबको देना है, इसमें सहयोग सबको करना है।
हम्म। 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 बिल्कुल।
और जब इतना बड़ा सुपरस्टार बोलता है इस चीज को तो कहीं ना कहीं उनके फैंस जो है इस चीज को फॉलो भी करते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
और प्रद्युम्न जिस तरीके से राजनेता, अभिनेता और तमाम लोग जो हैं इस चीज को लेकर सामने आ रहे हैं, ये दिखाता है कि हमारे देश की संस्कृति जो है वो कितनी मजबूत है।
हम्म। हम्म। हम्म।
हमारा देश आज भी अपने मूल्यों को भूला नहीं है, अपने मूल्यों से भटका नहीं है।
हम्म, बिल्कुल।
ऐसा नहीं है कि वेस्टर्न की तरफ भाग गया है। हम लोग वेस्टर्न चीजों को देखते जरूर हैं, लेकिन आज की अगर मैं बात करूं प्रद्युम्न, तो वेस्ट भी हमारी तरफ देख रहा है, वेस्टर्न कंट्रीज भी हमारी तरफ देख रही हैं, यूरोप, अमेरिका, ये बड़ी बड़ी कंट्रीज भी आज हमारी तरफ देख रही है, हमसे सीख ले रही है।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन भारत ने जिस हिसाब से अपने मूल्यों के साथ कॉम्प्रोमाइज नहीं किया, जिस तरीके से अपनी संस्कृति के साथ कॉम्प्रोमाइज नहीं किया, और ये जो धर्म है इतना विस्तार होता जा रहा है कि इसकी चर्चा विदेशों में भी होती है।
हम्म। हम्म। जी।
आप तो उस दिन मुझे प्रद्युम्न वीडियो भी दिखा रहे थे कि किस तरीके से जो लोग हैं अमेरिका में वो साड़ी पहन के घूम रहे हैं और अपने आप को बड़ा गर्वान्वित महसूस करते हैं, साड़ी पहनते हैं।
जी। जी।
और बाहर से लोग आके मथुरा में आप चले जाइए, आप Ayodhya में देखिए कितने फॉरेनर्स हैं वहां पर, तो वो हमारे धर्म को लेकर इतना अट्रैक्ट होते हैं।
हम्म।
इस धर्म में ऐसी खूबियां बहुत है।
बिल्कुल, खूबियां तो हैं और जिस तरीके से मेरे सहयोगी ने आप तक जानकारी पहुंचाई और एक खास बात बताई कि गिलहरी जब अपना सहयोग दे रही है तो ऐसे में हम तो इंसान हैं, हमको अपना बढ़ चढ़कर सहयोग भी देना चाहिए।
बिल्कुल, बिल्कुल।
जिस तरीके से आप बता रहे हैं कि देश विदेश के लोग हमारी संस्कृति के अंदर घुलना मिलना चाहते हैं, तो आपने देखा होगा कावेंद्र, तो मथुरा, मथुरा में जब आप जाते हैं तो वहां के बाहर के फॉरेनर आते हैं और भगवान कृष्ण की लीला में वो लीन हो जाते हैं।
बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल।
तो जब भगवान श्री राम का यहाँ पर मंदिर बन जाएगा तो ये कहना बिल्कुल सही होगा कि आने वाले समय में भगवान श्री राम के मंदिर में ऐसे बहुत से पर्यटक होंगे जो बाहर के होंगे, वो ताजमहल घूमने तो आएंगे ही, लेकिन वो Ayodhya भी जाएंगे। और सबसे खास बात इसमें यह हो जाती है कि जब Akshay kumar जैसे सुपरस्टार जब इस तरीके का सहयोग देते हैं वो ठीक है, लेकिन जब वो एक कहानी के जरिए लोगों को समझाने का प्रयास करते हैं तो ऐसे उनके तमाम करोड़ों फैन हैं जो उस चीज को देखेंगे, उनसे सीखेंगे, और जो जनरेशन है उनकी फैन की वो सब युवा हैं। तो ऐसे में युवा का अपनी संस्कृति से जुड़ाव होगा, वो सहयोग देंगे। तो News World India की तो अपील सभी लोगों से यह भी रहेगी कि जितने बड़े सुपरस्टार हैं वो इसी तरीके का सहयोग दें और सोशल मीडिया के जरिए ये अपील करें कि हर एक शख्स जो हिंदुस्तानी है, हिंदुस्तान में रहता है, चाहे वो हिंदू हो, चाहे वो मुस्लिम हो, चाहे वो कोई हो, बढ़ चढ़कर अपना हिस्सा दे, क्योंकि जिस तरीके से मंदिर बनाया जा रहा है बेहद ही सुंदर मंदिर है, आस्था का विषय है, और खास तौर पर जब इतना भव्य मंदिर बनके तैयार हो रहा है तो उसमें अपना सहयोग देना तो बिल्कुल जरूरी हो जाता है।
बिल्कुल।
ऐसे में कावेंद्र, जिस तरीके से हम लोग जिक्र कर रहे हैं तो हम लोगों ने भी चंदा दिया है और आने वाले समय में जितनी कोशिश की जाएगी News World India की टीम भी वहां पर पहुंचेगी और आप तक आने वाले समय में हर एक बारीक खबर वहां की आप तक पहुंचाई जाएगी।
जी बिल्कुल, इसमें ऐड ऑन कर दूं कि News World India एक मुहिम भी चलाएगा। News World India की मुहिम के सहारे आप चंदा देने वालों की जो संख्या है उसको बढ़ाने की पूरी कोशिश की जाएगी। आप लोगों तक, हर एक व्यक्ति तक हमारी कोशिश रहेगी कि हम वहां तक आह्वान कर सकें, हम उन लोगों तक पहुंचे और उनको बताएं कि किस तरीके से आपके चंदा देने से, जो मैंने अभी आपको पढ़ के बताया था कि एक पत्थर लग जाएगा तेरे नाम का, तो इस तरीके से जब आप चंदा देते हैं आप जुड़ाव महसूस करते हैं और Ram Mandir निर्माण में आप भागीदार बनते हैं, जो कि इस देश की आत्मा है।
जी। हम्म।
और ये जब तीर्थ क्षेत्र जिस तरीके से कहा जा रहा है जब बन जाएगा तो वहां पे जितने पर्यटक जाएंगे, वहां पर जितने लोग जाएंगे, ये दृश्य कितना अविस्मरणीय होगा आप सोच नहीं सकते।
हम्म। जी। हम्म। हम्म। बिल्कुल।
बहुत बड़ी चीज होने वाली है इस देश के लिए। तो इस जो बहुत बड़ी चीज है, हम बहुत खुशनसीब हैं जो इसके अभी जो हम इस दौर में पैदा हुए, इस दौर में हम बड़े हो रहे हैं कि हमारे सामने Ram Mandir बन रहा है, हम अपने आप को बहुत सौभाग्यशाली मानते हैं।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
तो अगर आप उस श्रेणी में खड़े हैं, उस कतार में अगर आप हैं, तो आपको चंदा देना चाहिए, आपको आगे बढ़ चढ़कर सामने आना चाहिए। हम सड़क पर जो रैली निकाल रहे हैं, जो सड़क पर जो पैदल चलकर जो आपसे आह्वान कर रहे हैं, जो आपके घरों तक पहुंच रहे हैं, उन साधु संतों को हम नमन करते हैं। और इसके साथ ही हम एक और बात कहना चाहते हैं कि आपके चंदा जो आप देते हैं, उस चंदे का जो प्रयोग है वो इस देश की संस्कृति को मजबूत बनाने में किया जा रहा है, इस देश की संस्कृति को प्रबल बनाने में किया जाएगा। इसके साथ ही जो कुछ चीजें और मैं जोड़ देता हूं यहां पर कि Ram Mandir में निर्माण जो हो रहा है, जब वो तीर्थ क्षेत्र बन जाता है, जब वहां पर जब लोग जाएंगे, इससे जो और भी चीजें इकट्ठी होती हैं, इससे रोजगार बढ़ता है, इनसे तमाम जो चीजें होती हैं, उससे हमारी देश की इकॉनमी जो है वो भी बूस्ट होती है।
हम्म। हम्म।
इकॉनमी बूस्ट होती है, संस्कृति बूस्ट होती है, आस्था आगे बढ़ती है, धर्म आगे बढ़ता है, और इससे एक भारत जो एक परिवार है, अखंड भारत जो एक परिवार है हमारा, वो कितना मजबूत होता है, आप सोच के देखिए।
तो बिल्कुल जिस तरीके से आपने बताया कावेंद्र की धर्म स्ट्रांग होता है, हमारी इकोनॉमी स्ट्रांग होती है, मजबूती आती है, तो ऐसे में कुल मिला के हमारा हिंदुस्तान स्ट्रांग होता है, हमारे हिंदुस्तान को बल मिलता है। बिल्कुल अगर मंदिर बनेगा तो अयोध्या में रोजगार के नए अवसर भी प्राप्त होंगे और भगवान का घर है तो ये तो अपने आप में कहीं ना कहीं लोगों को, लोगों के जीवन में खुशहाली लाने का काम करेगा, क्योंकि लोग बड़े ही प्रेम भाव से इस मंदिर को बना रहे हैं। तो ऐसे में बिल्कुल ये देखने वाली बात हो जाएगी कि जिस तरीके से अभी तो खैर समय लग जाएगा, लेकिन कोशिश यही रहेगी कि जल्द से जल्द मंदिर बनके तैयार हो, आखिरकार हर एक हिंदुस्तानी अयोध्या पहुंचे और भगवान राम के वहां पर दर्शन जरूर करें।
बिल्कुल बिल्कुल जी बिल्कुल, भगवान राम के दर्शन करना अपने आप में एक सौभाग्य होगा जब वो Ram Mandir बनकर तैयार हो पाएगा।
हम्म।
इसके लिए कितने लोगों ने संघर्ष किया, कितने लोगों ने इसकी अपनी जान भी गंवा दी, कितने लोगों का ये बड़ा जो संघर्ष है वो एक नई शक्ल अख्तियार करने जा रहा है, Ram Mandir बनने जा रहा है।
बिल्कुल।
ये हमारे देश के लिए और हमारे लिए एक बहुत बड़ी सौभाग्य की चीज है कि हम अपने सामने Ram Mandir को बनते हुए देख रहे हैं। और जब हम इस Ram Mandir को बनते हुए देख रहे हैं तो इसमें हम मदद जरूर करेंगे, हम सहयोग जरूर करेंगे। हम छोटे हैं लेकिन हमारा सहयोग बहुत बड़ा है।
बिल्कुल, जिस तरीके से मैंने पहले ही बताया कि भगवान प्रेम के भूखे होते हैं, भाव के भूखे होते हैं, तो वो ये नहीं देखते कि ये सहयोग एक रुपए का या एक करोड़ रुपए का, बस सहयोग देने वाली बात होती है।
बिल्कुल।
और ख़ास तौर पर हम एक जब बात करते हैं, हम एक आम इंसान है, लेकिन साधु संतों की बात करते हैं जो भगवान श्री राम की लीला में लीन रहते हैं, जो अब सोचिए कावेंद्र कि उनके लिए कितना गौरवान्वित वाला पल होगा कि जिन भगवान के लिए वो सपने देखते थे आज वो सपना साकार हो रहा है, मंदिर की नींव रख चुकी है और मंदिर का जो निर्माण है वो भी अब शुरू हो चुका है। न जाने भारत में से अनगिनत साधु हैं और अगर वो साधु चाहे तो अकेले एक मंदिर का निर्माण कर सकते हैं, ये बिल्कुल हकीकत है। लेकिन अब जब बिल्कुल बिल्कुल कागजी तौर पर जब भगवान श्री राम का मंदिर का निर्माण हो रहा है तो उनके अंदर भी एक प्रेम भाव जागा है और काफी खुश वो नजर आ रहे हैं। तो हर जगह एक मंदिर बनने से आप खुद सोचिए कितनी पॉजिटिविटी यहां पर आ रही है। अभी तक तो मंदिर बना भी नहीं है, अभी तो सिर्फ नींव रखी गई है। जब ये बन के तैयार हो जाएगा तो अपने आप में बेहद ही खास क्षण होंगे वो।
देश की आत्मा को अब हम एक रूप देने जा रहे हैं, Ram Mandir निर्माण होने जा रहा है, लेकिन इसके पीछे जो संघर्ष है उस पर जरूर बात करनी चाहिए, हमको बिल्कुल भी संकोच नहीं करना चाहिए।
हम्म,
इसमें मैं Vishwa Hindu Parishad का कोटि कोटि धन्यवाद करूंगा। Vishwa Hindu Parishad ने जो अपना संघर्ष किया, जिस तरीके से वो आगे आए, इसमें BJP भारतीय जनता पार्टी का भी धन्यवाद।
बिल्कुल
लेकिन जितना बड़ा रोल इसमें आरएसएस ने प्ले किया है वो अपने आप में एक बहुत बड़ी चीज है, क्योंकि BJP जो है वो तो आरएसएस के अंडर की एक बॉडी हो गई, लेकिन आरएसएस ने जिस तरीके से जमीन पर काम किया, जिस तरीके से आरएसएस ने लोगों को एक तरीके से लोगों तक पहुंचाया, लोगों की बात तक पहुंचाया कि अपने धर्म के और आस्था के जिस तरीके से जोड़ा है, इसमें आरएसएस का योगदान जो है वो बहुत महत्वपूर्ण है।
बहुत बड़ी चीज हो जाती है। हम्म, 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 हम्म,
लेकिन इस ऐसा नहीं है कि उन्हीं ने योगदान दिया, ऐसा भी नहीं है। हम लोग अपने स्तर से, अपनी इच्छा के हिसाब से हम लोग भी अपना सहयोग दे सकते हैं, हम लोग भी अपना दान दे सकते हैं।
बिल्कुल।
जैसा Akshay kumar ने कहा है कि गिलहरी बनना है तो अगर हम लोग हैं तो हम लोग गिलहरी भी बन सकते हैं, और हम लोग अगर अपना योगदान दे सकते हैं तो अपने स्तर से उस तरह का भी दे सकते हैं।
तो बिल्कुल जिस तरीके से आप तक जानकारी पहुंचा रहे हैं बहुत अहम हो जाता है, क्योंकि देश दुनिया की नज़र Ram Mandir पर टिकी हुई है। जो लोग बाहर के लोग हैं, चाहे वो विदेशी हों चाहे वो हिंदुस्तानी हो, उनकी नज़र भी यही है कि जल्द से जल्द Ram Mandir बनकर तैयार हो जाए और वहां पर लोग जाएं, पूजा अर्चना करें। कावेंद्र।
बिल्कुल, बीते अगस्त एक टारगेट सेट किया गया था कि उनतालीस माह में इसको तैयार करना है, राम मंदिर निर्माण जो है वो उनतालीस महीने में पूरा हो जाएगा।
हम्म,
तो उनतालीस महीने बाद जो ये देश देखेगा उसकी कल्पना करना भी बहुत मुश्किल है, क्योंकि हमारा देश जो है एक नई दिशा की तरफ बढ़ चुका है, हमारा देश संगठित है, हमारा देश एक साथ है। और इस जो चंदा कार्यक्रम जो चल रहा है, जिस तरीके से चंदा इकट्ठा करने की बात की जा रही है, उससे जो धर्म में जो मजबूती आ रही है, जिस तरीके से लोग करीब आ रहे हैं, जिस तरीके से जो जुड़ाव देखने को मिल रहा है, वो अपने आप में बहुत शानदार है।
हम्म, बिल्कुल, जिस तरीके से कहावत में भी कहा जाता है कि जहाँ भगवान के पैर होते हैं वहां पर तो पॉजिटिविटी अपने आप ही आ जाती है। तो अभी तो मंदिर का निर्माण ही शुरू हुआ है, जब इतनी पॉजिटिविटी है तो ना जाने जब मंदिर बनकर तैयार हो जाएगा तो भारत में कितनी पॉजिटिविटी आ जाएगी, ये तो देखने वाली बात रहेगी।
बिल्कुल
लेकिन News World India की यही अपील रहेगी कि बढ़ चढ़कर भगवान श्री राम के मंदिर में सहयोग दें।
बिल्कुल।
फिलहाल इस खास पेशकश में सिर्फ इतना ही। बने रहिए News World India के साथ। नमस्कार।